हेलो, Rajasthani Rekha ki Rasoi में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके साथ फिर से एक नई रेसिपी लेके आई हूँ। उम्मीद है आपको ये रेसिपी पसंद आएगी। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करना, शेयर करना और आप मेरे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन भी दबा देना ताकि जब भी कोई नई वीडियो आए तो आपके पास नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए शुरू करते हैं।
अगर आपको थकान या कमजोरी है तो आप इस तरह का मिल्क शेक बना के देखिए, आपको ये मिल्क शेक बहुत पसंद आएगा और इससे आपकी थकान कमजोरी भी दूर हो जाएगी। तो मैं यहाँ पे तीन गिलास मिल्क शेक बना रही हूँ, उसके लिए मैंने यहाँ पे दो केले लिए हैं। आप केले की क्वांटिटी ज़्यादा भी रख सकते हैं। अगर आपको मिल्क शेक गाढ़ा पसंद है तो आप केले की क्वांटिटी बढ़ा सकते हैं। सबसे पहले हमें केले को छील के छोटे छोटे टुकड़ों में काट के तैयार कर लेना है। आप चाहे तो इसे बीच में से तोड़ के भी डाल सकते हैं। ये मिल्क शेक पीने में बहुत ज़्यादा टेस्टी और बहुत ज़्यादा healthy है। अगर आपको कोई भी थकान, कमजोरी, सिर दर्द है तो आप इस तरह से ये मिल्क शेक बना के पीजिए, आपको एक हफ्ते में भी रिजल्ट पता चल जाएगा। और ये मिल्क शेक बहुत ज़्यादा टेस्टी है, तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए। केले मैंने काट के तैयार कर लिए और यहाँ पे मैंने लिए भुने चने, इनके छिलके हटा लिए और यहाँ पे मैंने आधा कटोरी लिया है। आप चाहे तो इनकी क्वांटिटी कम ज़्यादा कर सकते हैं। सबसे पहले हमें चनों को पीस लेना है। ये देखिए चने का पाउडर बन के तैयार हो चुका है। तो अब हम इसमें ऐड करेंगे खजूर। मैंने यहाँ पे खजूर के बीज निकाल दिए और इसमें डाल देंगे। अगर आपके पास सूखे वाले खजूर है तो आप उनको रात भर के लिए भिगो दीजिए और उसके बाद यूज़ कीजिए। अगर आप खजूर ऐड नहीं करना चाहते तो आप इसकी जगह गुड़ भी ऐड कर सकते हैं। उसके बाद जो हमने केले काट के रखे हैं वो डाल देंगे। साथ में हम इसमें थोड़ा सा ठंडा दूध ऐड करेंगे जिससे कि इसका एक पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। पहले हमें पूरा दूध ऐड नहीं करना है, बस थोड़ा सा दूध ऐड करना है और इसका एक पेस्ट बना के तैयार कर लेना है। और ये देखिए हमारा पेस्ट बन के तैयार हो गया है। तो इसमें हम थोड़ा सा इलायची पाउडर डाल देंगे और साथ में हम इसमें ठंडा दूध डाल देंगे। तो यहाँ पे मैं तीन गिलास मिल्क शेक बना रही हूँ, तो मैं उसी हिसाब से दूध ऐड किया है। और ये देखिए हमारा मिल्क शेक बन के तैयार हो गया है। अब हम इसे सर्व कर लेंगे और ऊपर से थोड़े से कटे हुए बादाम डाल देंगे। लीजिए तैयार है हमारा मज़ेदार सा मिल्क शेक। अगर आपको ज़्यादा ठंडा पसंद है तो आप इसमें आइस क्यूब भी डाल सकते हैं। ये मिल्क शेक बहुत ज़्यादा टेस्टी है और बहुत ज़्यादा healthy है, तो आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको बहुत पसंद आएगी। उम्मीद है आपको रेसिपी पसंद आई होगी। आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। रेसिपी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना, अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स सभी के साथ शेयर ज़रूर करना। और अगर आप कोई नई रेसिपी देखना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपके साथ वो रेसिपी ज़रूर शेयर करूँगी। मिलते हैं फिर से एक नई रेसिपी के साथ।